हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि HNBU UK GNM course के बारे में होने वाला है, ठीक है। तो इस बार जिस किसी भी कैंडिडेट ने भी HNBU university का जो है जीएनएम के लिए एंट्रेंस एग्जाम दिया है और आप जो है जीएनएम में एडमिशन लेने वाले हो, तो आप सभी ने जो है अपना रिजल्ट चेक कर लिया होगा, अपने मार्क्स और अपनी रैंक जो है वो आपने चेक कर ली होगी। तो इस वीडियो में हम लोग जो है सीट मैट्रिक्स के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं कि जो आपकी गवर्नमेंट और प्राइवेट की सीट्स हैं वो आ, कितनी कितनी है, ठीक है। कैटेगरी वाइज भी हम लोग देखेंगे और जीएनएम की जो है expected cutoff रैंक क्या जाएगी उसके बारे में भी जो है मैं जल्दी ही वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो जो भी जीएनएम के कैंडिडेट्स हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इससे रिलेटेड आगे जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो मैं आपको शेयर करता रहूंगा। और साथ ही जब काउंसलिंग का नोटिफिकेशन आएगा तो उसका जो प्रोसीजर है वो भी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो हम लोग अपना डिस्कशन स्टार्ट कर लेते हैं। ये जो सीट मैट्रिक्स है ये प्रीवियस ईयर की सीट मैट्रिक्स है। तो एक चीज मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस ईयर जितनी सीट्स थी उतनी सीट्स इस बार रहेंगी और अगर कोई चेंज होता है तो वो पॉजिटिव चेंज होगा सीट्स में, यानी कि अगर आपकी सीट्स में कोई चेंज आया तो आपकी सीट्स बढ़ेंगी ही, वो घटेंगी नहीं, ठीक है। तो हम अभी ऐसा मान के चल रहे हैं कि अगर लास्ट ईयर की जो भी सीट्स थी वो इस साल भी रहने वाली हैं और अगर बढ़ती हैं सीट्स तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। तो मतलब ये है कि आपको थोड़ा और बेनिफिट मिल जाएगा जिन कैंडिडेट्स के कम मार्क्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग सिर्फ सीट मैट्रिक्स का डिस्कशन करेंगे, बाकी हम लोग अपकमिंग वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि आपको कितनी रैंक तक जो है government college जीएनएम के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है गवर्नमेंट के जो कॉलेजेस हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से हैं। तो पहला है state school of nursing female वाला, ठीक है। तो इसमें ये government college है। उसी तरीके से state school of nursing male Dehradun, और उसके बाद जो है government school of nursing female, ये रोशनाबाद हरिद्वार में है और यहीं पर जो है मेल का भी है, वो भी रोशनाबाद हरिद्वार में ही है। फिर जो नेक्स्ट है आपका वो है BD Pandey school of nursing Nainital female, और वहीं पर जो है ये मेल के लिए भी कॉलेज है, ठीक है। तो तीन ही कॉलेजेस जो है वो यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं। और उसके बाद जो है एसजीआरआर का नाम भी यहाँ पर दिया गया, ये भी एक अच्छा कॉलेज है, ठीक है, श्री, श्री गुरु राम राय कॉलेज ऑफ नर्सिंग। तो यहाँ से भी अगर जो परस्यू करता है तो वो भी अच्छा है, ठीक है। बाकी मतलब एसजीआरआर भी एक तरीके से आप प्राइवेट ही मान सकते हो, लेकिन वो थोड़ा सेमी गवर्नमेंट टाइप का है। बाकी नीचे जितने भी कॉलेजेस यहाँ पर दिए गए हैं वो सारे प्राइवेट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पहला कॉलेज देख लेते हैं, state school of nursing Dehradun वाला। तो वहां पर जो फीमेल की टोटल सीट्स हैं वो है 44 और जो मेल की सीट्स हैं यहाँ पर जीएनएम कोर्स में वो है 11, ठीक है। और कैटेगरी वाइज इसका जो है वो आप देख सकते हो कि अनरिजर्व कैटेगरी में 24 सीट्स हैं फीमेल के लिए, और एससी कैटेगरी में जो है 9 सीट्स हैं फीमेल के लिए, ओबीसी के लिए 6 सीट्स हैं, एसटी के लिए 1 सीट है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो है 4 सीटें हैं। और उसी तरीके से मेल के लिए अगर हम बात करें तो अनरिजर्व की 6 सीटें हैं, एससी कैटेगरी की 3, ओबीसी की 1 और एसटी की कोई भी सीट यहाँ पर रिजर्व नहीं है मेल कैंडिडेट्स के लिए, और ईडब्ल्यूएस की यहाँ पर 1 सीट दी गई है। उसी तरीके से अगर हम हरिद्वार वाला जो कॉलेज है उसके बारे में बात करें तो वहां पर अनरिजर्व की 27 सीट्स हैं गर्ल्स के लिए, 11 सीट्स हैं एससी कैटेगरी के लिए, 7 जो है ओबीसी के लिए, 2 जो सीट्स हैं वो एसटी कैटेगरी के लिए हैं और 5 जो सीटें यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए। टोटल यानी कि 52 सीट्स हैं आपके हरिद्वार वाले कॉलेज में। और मेल के लिए अगर हम बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी में आठ सीटें हैं और एससी कैटेगरी में तीन सीटें हैं, ओबीसी में दो हैं, एसटी में कोई भी सीट रिजर्व नहीं है मेल कैंडिडेट्स के लिए और ईडब्ल्यूएस में जो है यहाँ पर एक सीट दी गई है। और इसी तरीके से नैनीताल वाला जो कॉलेज है वहां पर फोर्टीन सीट्स हैं अनरिजर्व कैटेगरी की गर्ल्स के लिए, एससी कैटेगरी की गर्ल्स के लिए जो है छह सीटें हैं, ओबीसी के लिए तीन, एसटी के लिए एक और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उसके लिए दो सीटें हैं और मेल कैंडिडेट्स के लिए जो है चार सीटें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, एससी कैटेगरी के लिए दो सीटें, ओबीसी के लिए यहाँ पर कोई भी सीट रिजर्व नहीं रखी गई है, ना ही एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व रखी गई है और ईडब्ल्यूएस में जो है एक सीट यहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए दी गई है, यानी कि टोटल सेवन सीट्स हैं आपके नैनीताल वाले कॉलेज में मेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो ये जो है आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस के बारे में है। आप नीचे जितने भी कॉलेजेस हैं वो भी आप देख सकते हो, सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो अगर आपको जो है अच्छे से समझना है, ठीक है। बाकी ये भी आप देख सकते हो जितने कॉलेजेस यहाँ पर और दिए गए हैं तो ये भी सारे प्राइवेट हैं, जैसे Samrat Prithviraj Chauhan institute of nursing and paramedical sciences, ये आपका काशीपुर में है। ऐसी आ, काफी सारे यहाँ पर जो है कॉलेजेस दिए गए हैं। तो टोटल जो कॉलेजेस हैं वो आपके ट्वेंटी हैं और ट्वेंटी कॉलेजेस में से जो है तीन आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं और सेवनटीन जो है वो आपके प्राइवेट कॉलेजेस हैं, ठीक है। तो मतलब सीट्स इतनी ज्यादा नहीं है। ओके, ट्वेंटी सेवन कॉलेजेस हैं, ठीक है, उसके नीचे भी हैं, तो ट्वेंटी सेवन कॉलेजेस टोटल हैं, जिसमें तीन आपके गवर्नमेंट के हो गए और ट्वेंटी फोर जो है वो आपके प्राइवेट के हैं। और ये सारे कॉलेजेस में आप सीट देख सकते हो, प्राइवेट की सीट्स बहुत ज्यादा है यहाँ पर, लेकिन गवर्नमेंट की सीट्स भी यहाँ पर काफी कम है। तो अगर आपकी ज्यादा अच्छी रैंक नहीं है तो आप गवर्नमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो ज्यादा रैंक पर, ठीक है। बाकी मैं आपको कट ऑफ रैंक बता दूंगा कि कितनी रैंक तक जो है आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी ही मैं उस पर भी वीडियो अपलोड कर दूंगा, तो आप सभी लोग जो है उस वीडियो को भी जरूर देख लेना, ताकि एक आपको आइडिया लग जाए कंफर्म कि मुझे जो है गवर्नमेंट सीट मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो है पूरा क्लासिफिकेशन दे रखा है हर कॉलेज के अंदर कि हर कॉलेज में जो है कैटेगरी वाइज और जो बाकी कोटास जो होते हैं, जैसे ओपन कोटा हो गया, यूके वुमन हो गया, पीएच हो गया, ऑफन हो गया, डीपीडब्ल्यू हो गया और एफएफ हो गया, ठीक है। तो ये जो भी सब कैटेगरीज या फिर कोटाज हैं तो इनमें कितनी कितनी सीट्स हैं हर कैटेगरी के लिए, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो अगर ये पीडीएफ किसी को चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं जो ये पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर रखा है। साथ ही अगर आपको कोई और डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो भी मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज इसको जरूर लाइक कर देना और कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.